हेलो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं Drdo यानी कि defence research and development organisation की डील यानी कि defence electronics and application laboratory की recruitment notification आई हुई है, जिसमें टोटल 71 Vacancy हैं, जो कि Diploma Apprentice Trainee और ITI Apprentice Trainee की पोस्ट है। आप यहाँ देख सकते हैं इसके फॉर्म के लास्ट डेट ऑफ सबमिशन जो है वो है ट्वेल्थ ऑफ मार्च। आपको ट्वेल्थ मार्च से पहले पहले इसमें Apply कर देना होगा। इसकी लोकेशन जो दी गई है वो है Dehradun यानी कि जो उत्तराखंड में है। आप यहाँ देख सकते हैं Diploma Apprentice Trainee के लिए Electronics And कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में सेवन पोस्ट, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में फोर पोस्ट, कंप्यूटर एप्लीकेशन और कंप्यूटर साइंस की थर्टीन पोस्ट। आप एज देख सकते हैं मिनिमम एटीन ईयर्स से लेकर मैक्सिमम सेवेंटी ट्वेंटी सेवन ईयर्स तक की है। आप अगर किसी कैटेगरी से हैं तो आप यहाँ चेक कर सकते हैं। ओबीसी के लिए थर्टी ईयर्स और एस सी एस टी के लिए थर्टी टू ईयर्स दी गई है। आपको इसमें Apply करने के लिए आपको Diploma या फिर इंजीनियरिंग आपको आपकी इस रिलेटेड ट्रेड से होना चाहिए। और अगली पोस्ट जो है वो आप देख सकते हैं ITI Apprentice Trainee के लिए है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के लिए ट्वेंटी फोर पोस्ट, मैकेनिस्ट के लिए ट्वेंटी सेवन पोस्ट, टर्नर के लिए सिक्स पोस्ट और फिटर के लिए टेन पोस्ट है। इसमें भी एज सेम मांगी गई है, eighteen to twenty seven years, OBC के लिए थर्टी ईयर्स और एस सी एस टी के लिए थर्टी टू ईयर्स। इसमें twelfth pass plus ITI certificate आपके पास होना चाहिए, तो आप इसमें Apply कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं जो आपको स्टाइफंड मिलेगा, यानी कि Diploma वालों के लिए eight eight thousand rupees per month और ITI वालों के लिए seven thousand rupees per month होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई दूसरी जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या या फिर मुझे मेल कर सकते हैं। मैंने अपनी मेल आईडी वीडियो के लास्ट में दे रखी है। अगर आपको लेटेस्ट recruitment से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर जाकर उसे चेक कर सकते हैं। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और ऐसे ही government job से रिलेटेड अपडेट पाते रहिए। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसमें Apply करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इस notification की Apply लिंक और Official Website की लिंक डाल रखी है। आप डायरेक्टली वहां से notification चेक कर सकते हैं और डायरेक्टली वहां से Apply भी कर सकते हैं। Thank you.